हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। आज हमारी 1000 क्वेश्चंस की जीके सीरीज की क्लास नंबर रहेगी 26। पहले वाली 25 क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। आप हमारे चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स की वीडियोस जो हैं वो भी देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 45, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होता है? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी, प्रधानमंत्री। तो मैंने आपको ये क्वेश्चन पहले भी बताया हुआ है कि जो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं वो हमारे देश के प्रधानमंत्री ही होते हैं। तो आपको इस क्वेश्चन से ये भी पता लग रहा होगा कि किस तरह से जो है वो टेट के पेपर में जो है वो क्वेश्चन रिपीट होते हैं, अलग-अलग स्ट्रीम में जो है ये क्वेश्चन बन जाते हैं। तो आपने जो है मुझे कमेंट करके बताना है कि नीति की फुल फॉर्म क्या होती है और इसकी स्थापना कब हुई थी। ये आपके लिए जो है वो काम रहेगा, आपने ज़रूर कमेंट करके हमें बताना है। और आप ऐसा करते हो कि हमारे हम जो क्वेश्चन पूछते हैं उसका आंसर नहीं देते हो, तो ऐसा मत किया करो, जो भी हम क्वेश्चन पूछते हैं उसका आंसर दिया करो, इससे आपकी भी प्रैक्टिस हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 46, भारत का कौन सा शहर भारत का पिट्सबर्ग के नाम से जाना जाता है? भारत का कौन सा शहर भारत का पिट्सबर्ग के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा A, Jamshedpur. Question number 47, Bharat का प्रथम बैंक कौन सा था जिसकी भारत में 1770 में स्थापना की गई थी? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी, बैंक ऑफ हिंदुस्तान। तो इसके लिए ऑप्शन जो राइट था वो था C, bank of Hindustan. Question number 48, किस वेद से सर्वप्रथम भारत नाम लिया गया? सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी, ऋग्वेद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, किसने कहा था जय जवान जय किसान जय विज्ञान? तो इसके लिए जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा सी, अटल बिहारी वाजपेयी। पहले जो है लाल बहादुर Shastri जी के द्वारा ये बोला गया था कि जय जवान जय किसान, इन्होंने ये नारा दिया था, परंतु बाद में जो है अटल बिहारी वाजपेयी ने इसमें थोड़ा सा और ऐड किया था, ये किया था इन्होंने जय विज्ञान। आप खुद भी जो है इस क्वेश्चन को चेक करके देख सकते हो इसका सही आंसर जो है वो क्या रहेगा। जितना मेरे को पता था वो मैंने आपको बता दिया कि जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का जो ये स्लोगन था ये दिया गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। पहले जो है इसे दिया गया था जय जवान जय किसान को लाल बहादुर Shastri के द्वारा, पर बाद में जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा जो है ये जय विज्ञान सब जो है जोड़े गए थे। क्वेश्चन नंबर 50, एक वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी, 206। क्वेश्चन नंबर 51, महाभाष्य किसने लिखा? करेक्ट आंसर रहेगा ए, पतंजलि ने।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, किस महाद्वीप ने कभी भी ओलंपिक खेलों की मेजबानी नहीं की? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी, अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा फिफ्टी थ्री, कौन सा खेल स्पाइकर द्वारा खेला जाता है? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी, वॉलीबॉल। तो आपको जो है ये कम दिख रहा होगा तो मैं आपको बोल के ही बता रही हूँ, तो आपने जो है वहाँ से ही कर लेना है कि क्या क्या जो है ये यहाँ पे लिखा हुआ है। वैसे थोड़ा थोड़ा जो है दिख रहा है तो पर ज़्यादा नहीं दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, एक राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी, छः साल। Question number fifty five, Dada Saheb Phalke सम्मान प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी, देविका रानी। तो आप देख रहे होंगे कि किस प्रकार से जो है इसी सीरीज में कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो जिसने जो है दादा साहेब फाल्के से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन देखनी हो तो हमने अपने चैनल पे ये वीडियो डाली हुई है करंट टॉपिक करके, तो आपने जो है चैनल की प्लेलिस्ट में जाके ये वीडियो देख लेनी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, भारतीय नववर्ष शुरू होता है। करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी, चैत्र। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, मोहिनीअट्टम यहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है। करेक्ट आंसर रहेगा डी, जिस जो हमारी स्टेट है केरल वहाँ का। फिफ्टी एट, नाथुला दर्रा स्थित है। ये क्वेश्चन जो है इसी सीरीज में कम से कम जो है वो तीसरी बार आ गया है। तो आप देख सकते हो कि किस प्रकार से जो है ये क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा डी, सिक्किम। फिफ्टी नाइन, इनमें से कौन सा हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी रियासत थी? तो ये थी, मेरे को जो है इसका आंसर बुशहर ही मिला है। करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी, सी, सॉरी डी नहीं सी, बुशहर। तो आप हमारी वीडियो को लाइक भी कर दिया करो और औरों के साथ शेयर भी कर दिया करो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, क्योंकि अगर आप हमारी वीडियो को लाइक करते हो और हमारे पूछे गए क्वेश्चंस का आंसर देते हो तब हमें भी पता लग जाता है कि नहीं हमारी वीडियो को जो है वो लोग देख रहे हैं और इससे जो है हमें एक मोटिवेशन जैसी मिल जाती है। तो आप जो है हम जो क्वेश्चन पूछते हैं उसका आंसर ज़रूर किया करो और जो है वीडियो को ज़रूर लाइक किया करो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, बिलासपुर के नलबाड़ी मेले का विचार किसने दिया? करेक्ट आंसर रहेगा बी, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने। तो ये जो नलबाड़ी मेला है ये यहाँ पे लिखा ही हुआ है कि डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में मनाया जाता है। यह मेला 1889। कई बार जो है ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि ये मेला जो है कब शुरू किया गया था, तो ये मेला शुरू किया गया था एटीन, एक मिनट, 1889 में गोल्ड डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा। उसमें राजा अमरचंद कहलूर के शासक थे। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि किस राजा के समय जो है ये मेला शुरू किया गया था, तो उस टाइम राजा थे अमरचंद। यह मेला लुहणु मैदान में लगता है, लुहणु। यह मेला जो है वो मार्च के माह में मनाया जाता है। इसे पशु मेला भी कहते हैं। इस मेले में बैलों की पूजा की जाती है। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इससे पहले वाली भी आप 25 क्लासेस हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो और वहाँ पे भी आपको जो है क्वेश्चन से रिलेटेड ऐसे ही एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी गई है। धन्यवाद।